अच्छा भाई, अब जो है आप लोगों का session number one of your two dimensional problem solving skills के जो हम लोग सूडो कोड की क्लासेस होती हैं, टेन डेज़ का सेशन है ये, जिसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि हर दिन जो है वो एक एक कोड जो है प्रॉपर तरीके से कर सकें। जो हम लोग का टाइम है वन एंड हाफ आवर का, उसमें जितने कोड्स हम लोग परफॉर्म कर सकें। आज भी देखेंगे कि कितने कोड्स हो सकते हैं, तो हर एक एक अप्रोच को देखेंगे। इसमें मेन फोकस जो होगा ना वो वो ये है कि मैं क्वेश्चन को रीड किस तरीके से करता हूँ। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बिल्कुल भी इसका मकसद नहीं क्लास का। क्लास का मकसद ये नहीं है कि आप लोगों को समझना है, आपको ये चीज़ पे फोकस रखना है कि मैं सवाल को पढ़ता कैसे, बस, और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे। मैं उस प्रॉब्लम को देखता कैसे हूँ, मैं उस प्रॉब्लम को समझता कैसे हूँ, जब मैं रीड कर रहा होता हूँ तो मैं क्या सोच रहा होता हूँ, जो मैं सोचूंगा वो मैं आप लोगों के सामने बोलूँगा। सही है। आप लोगों ने इसमें कुछ भी सॉल्व नहीं करना है अभी फ़िलहाल। अगर सॉल्व कर भी चुके हो ना, फिर भी क्वेश्चन को देखना ज़रूरी है कि मैं किस तरीके से रीड कर रहा हूँ, ताकि आप लोग आगे जाके अगर कोई डिफरेंट अप्रोच आ जाती है तो उसमें सिर्फ मेरा जो रीडिंग अप्रोच है, क्वेश्चन को समझने की अप्रोच है, उसको इस्तेमाल कर सको। तो मैं जो भी अपने दिमाग में सोचता जाऊँगा वो मैं आप लोगों के साथ बोलता जाऊँगा कि मैं क्या सोच रहा हूँ इस वक्त, सही क्वेश्चन को रीड करते वक्त। तो मतलब अभी ये सवाल जो है मैंने पहली दफ़ा ही सॉल्व किया आप लोगों के सामने, मतलब इसको पहली दफ़ा ही मैंने आज नोट्स बनाते वक्त सॉल्व किया। तो जो अप्रोच मेरे दिमाग में थी वो मैंने अटेम्प्ट की है और वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि मैंने क्या तरीका फॉलो किया, मैंने किस तरीके से इस अप्रोच को देखा है और कैसे सोचा है इसके बारे में। सही है। तो कहाँ कहाँ मुझे प्रॉब्लम हुई थी, कहाँ कहाँ नहीं हुई थी, तो आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ों को देखेंगे। चलो, क्वेश्चन आप लोगों ने सॉल्व स्टार्टिंग में नहीं करना है और मेरे साथ कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेगा, कोई भी इसमें आगे भागने की कोशिश मत करे, सिर्फ देखो कि मैं किस तरीके से सॉल्व कर रहा हूँ। और जब ख़त्म हो जाए रिकॉर्डिंग, उसके बाद आप लोगों को इसके नोट्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और आप लोगों को जो स्टूडेंट्स हैं वो जो बैच के स्टूडेंट्स हैं उनको ग्रुप में मिल जाएंगे आप लोगों को। सही है। तो आप लोगों के ऑलरेडी वैसे तो अपलोड हो चुके हैं, जो ड्राइव की लिंक है आप लोगों की पेपर टू वाली, तो उसमें ऑलरेडी नोट्स में अपलोड कर चुका हूँ सेशन वन के, तो आप लोग वहाँ पे भी देख सकते हो। मैं कोशिश करता हूँ कि उसको व्हाट्सएप भी आप लोगों को दे दूँ। सही है। तो सेशन वन के जो क्वेश्चन है वो उस पर मौजूद है और आप लोगों उस वहाँ से देख सकते हो इसको। क्वेश्चन अटैम्प्ट करना ज़रूरी है, आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, लेकिन मेरे करवाने के बाद। ठीक है जी। आज का क्वेश्चन देखते हैं। आज का जो क्वेश्चन है वो टू डायमेंशनल एरे से रिलेटेड है, one of the difficult question, अच्छा खासा मुश्किल सवाल है। तो इसको देखेंगे, इसकी अप्रोच को समझेंगे। अगर ये सवाल आप लोगों के पास आ जाता तो आप लोग क्या करते, इस चीज़ पे फोकस करना। फॉर एग्जाम्पल इस सवाल को मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ और बेटा उमर यहाँ पे फोकस करो, इस पे फोकस, अब सबका फोकस मुझे यहाँ चाहिए। जिसने सॉल्व किया हुआ भी है कोई मसला नहीं, टेंशन नहीं लो, लेकिन सिर्फ यहाँ पे देखो कि मैं किस तरीके से रीड करूँगा।
डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, डिफ़िकल्ट सिनेरियो है, समझना ज़रूरी है, बहुत आसान तरीन कोड है, आसान तरीन कोड है, लेकिन लॉजिक बहुत डिफ़िकल्ट है अगर सही से समझ नहीं पाए। तो अब देखते हैं इसको। सबसे पहला काम क्वेश्चन को रीड करना है और रीड करने के बाद हम लोगों ने इसकी अप्रोच को समझना है कि ये क्या कहना क्या चाह रहे हैं हमसे इस पूरे सवाल के अंदर। चलो भाई इसको देखते हैं। अब सिर्फ रीड करेंगे हम लोग, रीड करने के बाद आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को देखेंगे और समझने की कोशिश करनी है और कुछ भी नहीं, सिर्फ देखो मैं क्या कर रहा हूँ। चलो फॉर एग्जांपल सपोज करना है कि भाई मेरे पास ये पहली दफ़ा सवाल आया है और अब पहली जब पहली दफ़ा सवाल आता है तो आप लोगों ने क्या स्टार्ट करना है, पहले तो पूरे पेपर को रीड कर लिया आपने। पूरे पेपर को रीड करने के बाद ऐसे सवाल जो होते हैं ना, इस सवाल को देखा आपने, कोशिश की पढ़ने की और आपने कहा चलो बेटा अभी इसको साइड पे करते हैं, अभी मैं इसको अटैम्प्ट नहीं कर रहा हूँ। ये दिमाग में बिठा लो कि जब भी ऐसे सवाल आए कि पढ़ के आपके सर के ऊपर से गुजर जाए, उस सवाल को उधर ही छोड़ दो चुपचाप, कोई इसमें वो नहीं बनने की ज़रूरत कि कुछ भी हो जाए मैं इसको सॉल्व करके छोड़ूंगा और कुछ भी हो बस मुझे करना है, कुछ भी हो जाए। इस अप्रोच को अपनी दिमाग से निकाल दो। मैंने इस सवाल को देखा पहले और देखने के बाद मैंने इसको इग्नोर कर दिया कि भाई मैं इसका कोई ताल्लुक ही नहीं है मेरा। ये बिल्कुल ऐसा सवाल है जिसके बारे में आपने आखिर में सोचना है, सुकून से सोचना है। पूरे पेपर में जल्दी कर लो, पूरे पेपर में इस क्वेश्चन को रीड किया आपने, कहा कि भाई अच्छा बड़ा तगड़ा सवाल है, अब मैं इसको आखिर में आके करूँगा, सुकून से करूँगा बगैर किसी टेंशन के। तो मैं पूरा पेपर पहले अटेम्प्ट कर लेता हूँ। पूरा पेपर अटेम्प्ट हो गया, फिर अब आए इस सवाल पे। आपने क्या किया, आ, सबको सबको क्लियर है लिया था, सही है, बिल्कुल बिल्कुल जाए, बिल्कुल लास्ट में करना है ये वाला सवाल, ऐसा खास तौर पे जो देख के आपको ऐसा लगे कि खौफ आ जाए उसको देख के, तो उसको छोड़ दो। छोड़ने के बाद ये 9618 का है, उमर भी फोकस करो यहाँ पे, सही है। अब देखो, अब मेरे पास सब चीज़ें कर ली है मैंने, इमेजिन करो मेरे पास जो पाँच के पाँच क्वेश्चन थे वो सब इजीली अटेम्प्ट हो गए मुझसे, सब चीज़ें हो गई हैं, मैंने अपने मार्क्स जो थे वो सिक्योर कर लिए। अब मैं आया हूँ इस सवाल पे। देखो अब मैं सवाल पर आया हूँ, मैंने इसको रीड करना स्टार्ट किया। कैसे रीड कर रहा हूँ देखो, हर चीज़ को हाईलाइट करो, हर चीज़ को, छोटी सी छोटी चीज़ को हाईलाइट करके आइडेंटिफाई करो उसका मतलब क्या है। अब mobile phone has a touch screen, ठीक है, टच स्क्रीन की बात हो रही है, मेरे दिमाग में फ़ौरन क्लिक हो गया कि भाई ये कुछ ना कुछ टू डायमेंशनल एरे से रिलेटेड है, बस देख के पता चल रहा है, लेकिन फिर भी टच स्क्रीन मतलब स्क्रीन, इमेजेस, ये जो सवाल होते हैं ये टू डायमेंशनल एरेस के होते हैं। अच्छा, is represented is represented by grid. अब यहाँ पे देखा मैंने कि ये रोज दी हुई है, मैंने इसको आइडेंटिफाई किया, सर्कल कर लिया, कुछ भी याद रहे आपके दिमाग में बैठ जाए कि 800 रोज हैं और 1280 कॉलम्स हैं। चलो ये दो चीज़ें मैंने आइडेंटिफाई कर ली अभी फिलहाल के लिए कि divided into 800 rows and 1280 columns. पहले पॉइंट में से कोई और रेलिवेंट चीज़ है, इसको देखो, सब जवाब दो मुझे। पहले पॉइंट में कोई ऐसी रेलिवेंट चीज़ है हमारे पास पहली लाइन के अंदर, देखो इसको पढ़ो मेरे साथ, कोई रेलिवेंट चीज़ है इसके अलावा? जो चीज़ थी रेलिवेंट वो मैंने आइडेंटिफाई कर ली, which is 800 rows and 1280 columns. इसके अलावा मेरे पास कोई रेलिवेंट चीज़ नहीं है, कुछ काम की चीज़ नहीं है, बाकी इन्फॉर्मेशन जो वो फालतू है, सही है अभी फिलहाल के लिए। तो मेरे पास मैंने सिर्फ ये देखा 800 रोज एंड 1280 कॉलम्स। आगे बढ़ा मैं, the grid the grid is represented by two dimensional array screen, तो एरे का नाम आइडेंटिफाई कर लिया, उसकी डेटा टाइप क्या है, इंटीजर, ठीक है।
अब यहाँ से देखो, अब यहाँ से the grid is represented by two dimensional array, मेरे लिए कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है इसके अंदर। अब यहाँ से मैंने पढ़ना स्टार्ट किया, an array element will be set to zero. अब यहाँ पे रुक जाओ, कोई भागना नहीं है इस काम में, कुछ भी तेज़ी से नहीं करना है। जो अभी रीड करने का काम है वो तेज़ी से नहीं होगा, फिर बोल रहा हूँ, इसमें आधा घंटा देना पड़ जाए आधा घंटा दे दो, कोई मसला नहीं, पेपर में टाइम होगा उसका मैं गारंटी लेने को तैयार हूँ, अगर इस अप्रोच से करते हो कि पहले सारे कर लिए फिर इस पर आओगे तो। An array element will be set to zero. अब ट्रांसलेट करो इसको अपनी ज़बान में कि भाई एरे एलिमेंट जो होगा फॉर एग्जांपल, अब देखो ये मैं इमेजिनेशन कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल, ये फॉर एग्जांपल क्या है, ये मेरे दिमाग में चल रही है क्या चीज़ कि एक एरे होगा उसमें will be set to zero, set to zero मतलब यहाँ पे वैल्यू जीरो मौजूद होगी, यहाँ पे जीरो मौजूद होगी, अनलेस, अनलेस मतलब अगर, मतलब कोई और सिनेरियो बताना चाह रहे हैं, the user touches the part of the screen, मतलब कि मतलब हर एक एक इसको ट्रांसलेट करो, क्या, क्या समझाना चाहे उसने, क्या, क्या कहना क्या चाह रहे हैं इस सेंटेंस से, सिर्फ इस सेंटेंस से, इस पे फोकस करना है कि भाई एरे के जो एलिमेंट्स हैं वो zero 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 उसके अंदर मौजूद होगा, अनलेस the you, जब तक, कब तक होगा, जब तक यूजर उस पर्टिकुलर स्क्रीन पर टच नहीं कर दे, जैसे ही उस पॉइंट पर टच करेगा उसकी वैल्यू जीरो से वन हो जाएगी। ये मुझे कैसे पता चला? मैंने सिर्फ पढ़ा है और ट्रांसलेट किया है, कोई भी मेरे पास एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं है, मैंने वही चीज़ देखी है। An array element will be set to zero, मतलब जीरो है उसकी वैल्यू, अनलेस, अनलेस मतलब कि पहले जीरो था, मतलब इनिशियली जीरो था, अगर वहां पे टच कर दी किसी ने, the user touches that part of the screen. अब ये तो नहीं लिखा हुआ कि वन हो जाएगा या क्या हो जाएगा, आगे पढ़ते हैं। मैनी एरे, मैनी, मैनी मतलब एक नहीं होगा, इसका ये मतलब नहीं है कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टच किया तो सिर्फ ये ब्लैक हो रहा है, सही, इसका ये मतलब नहीं है। अब वो क्या कहना चाह रहे हैं, वो क्या कहना चाह रहे हैं, मैनी एरे एलिमेंट्स, मतलब एक से ज्यादा एरे एलिमेंट जो हैं वो वन हो जाएंगे। चलो ये सब मैं क्या करूँ, मेरे पास कोई वही नाजिल नहीं हो रही, मेरे पास एक्स्ट्रा कोई चीज़ नॉलेज ऊपर से नहीं आ रही है, मैं सिर्फ पढ़ रहा हूँ और ट्रांसलेट कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं है अभी तक। चलो two dimensional array, 800 rows, 1280 columns, हर वैल्यू जीरो जीरो है जब तक यूजर टच नहीं करता उस पर। जैसे ही टच करेगा उसमें एक वैल्यू चेंज नहीं होगी, बहुत सारी उसके इर्द गिर्द की वैल्यूज हैं वो चेंज होंगी। Are set to one by a single touch, एक टच करने से बस, बाय अ फिंगर और स्टाइलस मेरे लिए ज़रूरी चीज़ नहीं है। द फॉलोइंग डायग्राम, एक डायग्राम दी हुई है समझाने के लिए, अगर कोई चीज़ दी हुई है वो आप लोगों के लिए आसानी पैदा कर रहा है। The following diagram shows a simplified touch screen, एक ये सिंप्लीफाइड टच स्क्रीन दी हुई है उसने। The dark line, जो डार्क लाइन है represents a touch to the, to the screen, ये जो डार्क लाइन दी हुई है वो कह रहा है कि ये टच को रिप्रेजेंट कर रहा है। All grid elements that are wholly, मतलब जो कंप्लीटली कवर्ड है या पार्टली, मतलब आधे आधे कवर्ड है, लाइन के अंदर आ रहे हैं, inside the outline will be set to one, मतलब ये जो पूरी एक लाइन बनी हुई है इसके अंदर के एलिमेंट्स और इस पे जो एलिमेंट्स मौजूद हैं वो सब वन वन हो जाएंगे। कब होंगे? जब आप टच करोगे, सही है, स्क्रीन को टच किया जाएगा तो will be set to one. अभी तक सिर्फ मैंने क्या किया, अभी तक मुझे तकरीबन पाँच छः मिनट हो चुके हैं सवाल को पढ़ते हुए, बस कोई जल्दी नहीं है इसके अंदर, कुछ भी इतनी सी भी जल्दी नहीं करनी इसमें, सही है, क्योंकि ये डिफिकल्ट अप्रोच है।
अभी फोकस करो शायद, अभी फोकस करो यहाँ पे, सवाल बाद में। चलो will be set to one ठीक है, समझ आ गई मुझे। मैं क्या कर रहा हूँ, आपको एग्जामिनर इस गंदगी के कोई मार्क्स नहीं काटेगा, तो यहाँ पे जो करना है करो, जो करना है करो, सवाल को समझ लो। लेकिन सवाल समझ आ गई, कोडिंग सुकून से होगी, अच्छे तरीके से होगी, खूबसूरत तरीके से होगी, उसमें कोई गंदगी नहीं होगी। तो मेन चीज़ क्या है, मेन चीज़ यही है कि यहाँ पे जितनी गंदगी करनी है कर लो, कोई मसला नहीं, लेकिन आइडेंटिफिकेशन करना ज़रूरी है। हर एक एक पॉइंट का मतलब क्या है, क्या समझाना चाह रहा है, और अगर क्या वो रेलेवेंट है मेरे लिए या नहीं है, इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए। चलो अभी सिर्फ फोकस करना है सवाल को पढ़ने में। These elements are shaded, ठीक है जी, उन्होंने बता दिया कि जो शेडेड एलिमेंट्स हैं वो जो हैं वो वन वन हो जाएंगे आपके। The elements shaded in back black diagrams represents the अच्छा, अब वो कह रहे हैं दी एलिमेंट, अब यहाँ पर फोकस करो, is it a single element और मल्टीपल एलिमेंट्स? चैट पे यस या नो में जवाब दो सब, जल्दी तेज तेज जवाब दो ताकि मुझे पता चल सके एक्टिव हो तुम लोग या नहीं। Is it a single element और एलिमेंट्स? सिंगल, सिंगल एलिमेंट है। क्यों पता चला मुझे, कैसे पता चला? मैं हर एक एक वर्ड पे फोकस है मेरा, हर एक एक वर्ड पे। वो अब इसमें जल्दी कर दी ना तो मिस कर जाओगे। क्या कहना चाह रहे हैं? एलिमेंट शेडेड इन ब्लैक, एक सिंगल एलिमेंट। डायग्राम पे देखो क्या कहना चाह रहे हैं, मुझे नहीं समझ आई। मैंने कहा element shaded in black represent the centre point, तो ये एक सेंटर पॉइंट है। किस चीज का सेंटर पॉइंट है? इस सर्कल का सेंटर पॉइंट है, सही है, which basically represent six comma eleven, row six है, कॉलम नंबर इलेवन है, ठीक है जी। एलिमेंट की बात हो रही थी, बेहतरीन। अब क्या, अब क्या कह रहा है, आगे बढ़ते हैं। कोई जल्दी नहीं करनी, अभी तक पंद्रह मिनट लेने, पंद्रह मिनट ले लो, आधा घंटा लेना आधा घंटा ले लो, कोई मसला नहीं इसमें। A program is needed to find the coordinates. अब वो कह रहे हैं एक प्रोग्राम है, आपने प्रोग्राम बनाना है जो कि कोऑर्डिनेट्स को ढूंढेगा। कोऑर्डिनेट्स को ढूंढना है मतलब रो या कॉलम की बात हो रही होगी यहाँ पे, ठीक है। The row and the column of the centre point, मतलब क्या है, एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है आप लोगों ने। बेटा अब्दुल्ला भी फोकस करो, अभी सिर्फ फोकस करो, जब तक सवाल समझ नहीं आया रीड करते जाओ। सिर्फ कोडिंग करने का कोई फायदा नहीं है अगर सवाल समझ नहीं आया तो। अगर आपको एक घंटा लग रहा है सवाल पढ़ने में, समझ नहीं आया, तो फिर एक घंटा और लो। अगर पंद्रह मिनट में समझ आ गया ठीक है, कोड करना स्टार्ट कर दो। तो इसमें कोई टाइम अगर मैं फिक्स कर दूं कि भाई पाँच मिनट लेने हैं, अब तुम्हें पाँच मिनट में सवाल नहीं समझ आया, तुम्हारा दिमाग अलग है, मेरा दिमाग अलग है, हर बच्चे का दिमाग अलग है, तुम्हें पाँच मिनट में समझ नहीं आया, अब मैं तुम्हें बोल दिया, मैंने तुम्हारे दिमाग में ये मौजूद है चीज़ कि सर ने बोला था पाँच मिनट में ही पढ़ना है, नहीं समझ आया, तुम आगे बढ़ जाओगे कोडिंग में, सही है। कुछ भी नहीं, मैक्सिमम नहीं, जब तक सवाल समझ नहीं आया रीड करते जाओ। कोडिंग कुछ भी नहीं है। मैं पहले ही, अभी हमने ये डिटेल में सारी चीज़ें बात की हैं कि कोडिंग कुछ भी नहीं होती, coding is never difficult at all. Main चीज़ क्या है, लॉजिक। कोडिंग में दो मिनट लगते हैं करने में, दो से तीन मिनट भी नहीं लगेंगे अगर लॉजिक ले रहे तो, सही है। तो इस पर जितना टाइम देना दे दो, मसला नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब वो क्या कह रहा है? एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है, मैं सिर्फ ट्रांसलेट करूँ आप लोगों के लिए, जो मेरे दिमाग में ट्रांसलेट ऑटोमेटिकली हो रहा है। अ प्रोग्राम इज नीडेड, ठीक है, to find the coordinates. Coordinates ढूँढने किस चीज़ के, रो एंड कॉलम ढूंढनी ऑफ सेंटर पॉइंट, मतलब इस चीज़ की बात हो रही है, सेंटर पॉइंट। सेंटर पॉइंट को उसने क्या कहा था, the element shaded in black, उसको ढूंढना है आप लोगों ने, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, the centre point on the diagram above is six comma eleven. अभी फिलहाल के लिए उसने एग्जाम्पल बता दी कि सिक्स कॉमा इलेवन। अब जो जो पूछ रहे थे लास्ट टाइम मुझसे कि एग्जाम्पल डाटा क्या होता है, this is known as example data. ये डायग्राम दी हुई है, ये इमेजिनेशन के लिए कि सिक्स कॉमा इलेवन की बात हो रही है तो इस पर्टिकुलर चीज़ की बात हो रही है, सही है। The centre point on the diagram above is six comma eleven. एक एग्जाम्पल दे दिया आप लोगों को। Assume the user may only touch one area at a time, मतलब एक वक्त में सिर्फ एक ही जगह चेक कर, टच करेगा। स्क्रीन रोटेशन से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब rows and column will remain same. बिल्कुल शायद अभी फिलहाल जो है वो उन्होंने, उन्होंने बताया ना, ये हम कुछ अज्यूम नहीं कर रहे। वो क्या कह रहे हैं, the centre point on the diagram above, एक एग्जाम्पल बता रहे हैं आपको कि सिक्स कॉमा इलेवन है, रो सिक्स कॉलम इलेवन, सही है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक किसी को कोई पॉइंट में मसला, किसी पॉइंट में अगर नहीं है, क्लियर नहीं है, फिर से रीड करेंगे इसको। अगर क्लियर होगा तो आगे बढ़ेंगे, अगर क्लियर नहीं होगा तो हम इसी पे रहेंगे, कुछ भी हो जाए। इससे अगर आगे बढ़े आप लोग तो मसला हो जाएगा। अगर इसका हर एक एक पॉइंट क्लियर है, सर सेंटर का समझ नहीं आया, सेंटर का क्या समझ नहीं आया ज़ैनब, देखो क्या कहना चाह रहे हो, रीड करो मेरे साथ, मैं कुछ भी नहीं देख रहा। मैंने क्या कहा, वो कह रहे हैं element shaded in the black represent the centre point. मतलब फॉर एग्जांपल सपोज करो ये स्क्रीन थी, मैंने इधर इधर टच किया था, सही, इस बॉक्स पर टच किया था। जब मैंने इस बॉक्स पर टच किया तो सिर्फ ये वन नहीं हुआ, एरे के अंदर ये वैल्यूज वन नहीं हुई, वो ये वाली सारी वैल्यूज जो है वो वन हो गई। अब मुझे क्या फाइंड करना है कि मैंने किस पर्टिकुलर लोकेशन पर टच किया था। अब मैं क्या करूंगा, मुझे सेंटर पॉइंट ढूंढने के लिए एक प्रोग्राम लिखना है। अभी फिलहाल उन्होंने यहाँ पे एक एग्जांपल दे दी, six comma eleven is your centre point, जहाँ पे एक्चुअल यूजर ने टच किया था और बाकी सारी वैल्यूज जो है वो, आ, वो हो गई थी आप लोगों की। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो कि वन वन हो गई थी। ज़ैनब अब play, so do we need to find given. अभी मैं, मुझे कुछ पता ही नहीं कशफ, मुझे, मुझे आइडिया ही नहीं किसी चीज़ का। मैंने तो जो अभी तक क्वेश्चन में पढ़ा है वो मेरे दिमाग में है। अभी हम आगे बात करेंगे तो फिर देखेंगे क्या कहना चाह रहा और सही है। चलो सही, शेडेड पॉइंट पर if it touches then the element is one. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो, the programmer has started to define program modules. कुछ मॉड्यूल्स उसने स्टार्ट किए हैं बताना है हमें ना कि हम क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हैं इसको करने के लिए। अब यहाँ पे हमसे वो कह रहा है कि we have a module with the name set row. Set row के नाम से हमारे पास एक मॉड्यूल है। We have a module search in row We have a module search in column. तो ये हमारे पास तीन मॉड्यूल्स अभी फ़िलहाल उनसे बताए हुए और आगे अगर देखेंगे कोई और मॉड्यूल बताता है तो उसको भी कोड करना होगा। अभी फ़िलहाल इन तीन को स्टडी करते हैं डिटेल में। यहाँ पे टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एग्जाम्पल डाटा को देखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं इस अप्रोच की बात करूँगा जो मैंने आप लोगों को प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो अभी वो चली थी लेक्चर था, उसके अंदर मैंने बताया था आप लोगों को कि अगर सवाल पढ़ के समझ नहीं आए, अभी हम सवाल पढ़ेंगे हमारे सर के ऊपर से जाएगी, अगर समझ नहीं आता तो मैं क्या करूँगा उसको देखना। देखो set arrow generates test data, ठीक है, सेट एरो जो है, set row, my bad, set row के नाम से एक फंक्शन है, मॉड्यूल है, फंक्शन है या नहीं है वो मुझे नहीं पता, आगे हम देखेंगे चाके अगर फंक्शन है या प्रोसीजर है। तो अभी फिलहाल हम लोगों ने देखा सेट रो एक मॉड्यूल है, उस मॉड्यूल में क्या हो रहा है, called with parameters with three parameters, तीन पैरामीटर्स हैं, उनकी डेटा टाइप इंटीजर है, ठीक है बॉस, ये समझ आ गया हमें, सही है। कौन कौन से, एक रो नंबर दिया हुआ है और row number, the number of pixels to be skipped starting from column one, ठीक है, number of pixels skipped to be skipped starting from column one, मेरे सर के ऊपर से चली गई, टू बी ऑनेस्ट मेरे सर के ऊपर से चली गई, सही है। इवन कि जब मैंने पहली दफ़ा पढ़ा था मेरे सर के ऊपर से ही गई थी, सही है, आप लोगों के सर के ऊपर से भी जाएगी, आप लोगों को कुछ समझ नहीं आया होगा इसमें। The number of pixel to be skipped starting from column one नहीं समझ आई मुझे अभी फिलहाल, चलो ठीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है, आगे बढ़ो। The number of pixels that should be set to one, ये पॉइंट फिर भी इजीली समझ आ सकता है कि कितने पिक्सल्स आपने वन सेट करने हैं, वन को सेट करना है, जहाँ जहाँ पे वो बता दिया अगर फाइव पिक्सल सेट करने वन के लिए तो उसने आपने फाइव पिक्सल सेट करने होंगे, ठीक है। ये चीज़ मुझे समझ आ गई, ये वाला पॉइंट समझ आ गया, ये सेकंड पॉइंट बिल्कुल भी समझ नहीं आया मुझे, टू बी ऑनेस्ट समझ नहीं आया, असल में समझ नहीं आया, सही। अब मैं क्या करूँगा, समझने की कोशिश करते हैं फॉर एग्जाम्पल से। फॉर एग्जाम्पल मतलब, और कहना क्या चाह रहा है, set the required number of pixels to one, one करना है, ठीक है, समझ आ गई चीज़। अच्छा, क्या इसका कोड डिफिकल्ट है? अगर मैं आप लोगों को बोलूँ इसका मैक्सिमम कोड तीन लाइन का है, आप लोग यकीन करोगे? नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आप लोगों के दिमाग में क्या है कि ये बहुत कोड डिफिकल्ट है। आपने दिमाग में क्या बिठा लिया कि ये कोड डिफिकल्ट है। नहीं, code is not difficult at all. मैंने क्या कहा है, सिर्फ चार लाइनों का कोड है मैक्सिमम, बस सिर्फ चार से पांच लाइन का कोड है बस, और बहुत आसान अप्रोच है अगर समझ आ जाए तो, सही है। और ये छः मार्क का कुछ का सवाल है आप लोगों का, अगर समझ आ जाती है पाँच से छः मार्क का, बहुत बच्चों वाला कोड है। कोड देखोगे तुम लोगों को इतना आसान लगेगा कि हद ना हो, लेकिन कहना क्या चाह रहा है, समझाना क्या चाह रहा हूँ मैं तुम लोगों को, लास्ट पॉइंट समझ नहीं आया मुझे, कुछ भी समझ नहीं आया तुम्हें तो लास्ट पॉइंट नहीं समझ आया ना दाऊद, मुझे कुछ भी नहीं समझ आया, सही है। अभी हम आहिस्ता आहिस्ता बात करते हैं कि अब मैं समझूंगा कैसे, अब इसकी मैं लॉजिक कैसे बिल्डअप करूंगा। चलो अब वो आपसे कह रहा है search in row, search in row को अभी देखेंगे और सर्च इन कॉलम को अभी देखेंगे। एक दफ़ा बस रफली पढ़ लिया करो, सही। इसका पार्ट ए देखा करो, पार्ट ए में क्या कह रहा है, write pseudo code to implement the module set row, सही। अब एक रफली हम पढ़ लेते हैं, अभी मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ search in row search in column पे, मैं अभी सिर्फ रफली पढ़ रहा हूँ कि क्या मुझे इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए क्या मुझे ये इधर तो इस्तेमाल नहीं करने पड़े, सही। देखते हैं, takes two parameters row number, ठीक है। अभी मैं इसको समझने की नहीं कोशिश कर रहा, मैं सिर्फ रीड कर रहा हूँ। Search in col search in row search in column को सिर्फ रीड कर रहा हूँ बस।
Takes two parameters, a row number, a start column, ठीक है, searches the given row from the start column either left to right और राइट टू लेफ्ट, नहीं समझ आया। For the first column that contains an element set to one, नहीं, कुछ भी ऊपर जाके हम लोगों ने इस्तेमाल नहीं करना यहाँ पे। सर्च इन कॉलम, ठीक है, वही सेम चीज़ है, बस कॉलम के अंदर सर्चिंग कर रहा है। चलो अभी फिलहाल मैंने ये आइडेंटिफाई कर लिया कि मुझे इन दो को भी रीड नहीं करना है, क्यों? क्योंकि इसमें इस्तेमाल नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो अब सेट रो के ऊपर बात करते हैं, वापस चलते हैं। अब जो चीज़ सर के ऊपर से गई थी उसको हम समझेंगे किस तरीके से, अब हम इमेजिन करेंगे। जब पूरा सिनेरियो आपके दिमाग में इमेजिनेशन के अंदर आ जाएगा तो उसके कोड के बारे में सोचेंगे कि ये लॉजिक है मेरे दिमाग में, मुझे पता है कि मुझे किस रास्ते से जाना है, मतलब मुझे रास्ता दिख गया है, मुझे रास्ता दिख चुका है कि भाई ये पाथ फॉलो करना है, लेकिन अब मैं उस रास्ते पे चलूँगा कैसे, लाइक किस तरीके से मैं जा सकता हूँ उस पर, क्या अप्रोच इस्तेमाल करूँगा, तो वो बात का कॉन्सेप्ट है, लेकिन पहले रास्ता ढूंढना ज़रूरी है। चलो देखते हैं। मतलब अगर आपको पता चल जाए कि मुझे इसको उठाना होगा यहाँ से, एक जगह से उठा के दूसरी दफ़ा दूसरी जगह पे लेके जाना है, अगर ये चीज़ पहले क्लियर होगी ना कि ये मुझे काम करना है, तो फिर उसके बाद आप सोचोगे कि ये कैसे करना है, सही है। तो अभी फ़िलहाल हम रास्ता ढूंढेंगे कि करना क्या है भाई, करना क्या है, पाथ कौन सा फॉलो होगा। चलो देखते हैं सवाल को। अच्छा मुझे ये पॉइंट्स क्लियर नहीं होते, मुझे कुछ समझ नहीं आता सेट रो में क्या कहना चाह रहा है। अब मैंने देखा फॉर एग्जाम्पल, वो कभी कोई ऐसी टेढ़ी बात करता है तो वो एग्जाम्पल देता है आपको। For example set row three eight five, three क्या चीज़ थी? थ्री था रो नंबर, पहला पैरामीटर देखो, पहला पैरामीटर क्या है? रो नंबर। फिर पॉइंट नंबर टू क्या था? पॉइंट नंबर टू था the number of pixel to be skipped, कितने पिक्सल्स, अब इसको ट्रांसलेट करो, मैं फिर से रीड कर रहा हूँ, the number of pixel to be skipped मतलब कितने पिक्सल्स आप लोगों ने स्किप करने हैं, सही है। तो यहाँ से वो कह रहा है एट पिक्सल्स, मतलब एट पिक्सल्स आपने स्किप करने हैं। बिल्कुल सीक्वेंस में आएंगे, बिल्कुल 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 सीक्वेंस में, जिस ऑर्डर में लिखा है उसी तरीके से। चलो ठीक है। अब वो कह रहे हैं the number of element skip, मैंने यहाँ पे एट देखा ना तो मैं इमेजिन कर रहा हूँ आठ पिक्सल्स छोड़ने को कह रहा है, मुझे अभी भी समझ नहीं आया, मैं अभी देखूंगा जाके। फिर वो कह रहा है फाइव, फाइव का मतलब क्या है? अब वो क्या कह रहा है the number of pixel that should be set to one, कि फाइव पिक्सल्स को वन कर दो। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, नंबर ऑफ पिक्सल्स की जगह मैं बस क्या कर दूंगा five, five pixel should be set to one, number of pixel to be skip eight pixel to be skip. ये मेरे इमेजिनेशन के अंदर हो रहा है, यहाँ पे नहीं करूंगा मैं, ये मैं इमेजिनेशन के अंदर सारी चीज़ें कर रहा हूँ। चलो अब मुझे अभी भी समझ नहीं आई, मैं ऊपर गया, मैं ऊपर गया three eight five, three eight five मतलब one, row number one, row number two, row number three. अब रो नंबर थ्री पे पहुंच चुका हूँ, ये रो नंबर थ्री है। अब वो कह रहे हैं number of elements to be skipped, मतलब एट एलिमेंट्स। मैंने यहाँ पे आइडेंटिफाई किया, क्या समझाना चाह रहा था ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब एट एलिमेंट्स उसने स्किप किए हैं, एट कॉलम्स उसने स्किप किए हैं। क्या रो फिक्स्ड है इसमें? आइडेंटिफाई करो मेरे साथ, क्या रो फिक्स्ड है?
ये बताओ, क्या रो फिक्स्ड है? बिल्कुल रो फिक्स्ड है मेरी। तो अब मैंने क्या चीज़ आइडेंटिफाई की यहाँ पे? भाई मुझे कुछ ऐसा लूप चलाना होगा। नहीं बेटा लीजिए गलत जवाब आ गया तुम्हारा। मुझे नेस्टेड लूप का कॉन्सेप्ट इसमें नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मुझे अपनी रो की एलिमेंट रो की वैल्यूज़ को चेंज नहीं करनी है। सही है? रो सेम रहेगी जो यूज़र दे देगा आपको। चलो, अब क्या कह रहा था? अब मैंने देखा उसके बाद इसने थ्री दी थी वैल्यू एट दी थी, उसके बाद फाइव वैल्यू दी थी। फाइव क्या क्या रिप्रेजेंट कर रही है? फाइव रिप्रेजेंट कर रही है the number of pixel that should be set to one कि कितने पिक्सल्स को वन करना है। तो अब हम आए, यहाँ पे देखा अपनी ये वन हो चुका है, ये वन हो चुका है, थ्री, फोर, फाइव। तो अब मुझे थोड़ा बहुत समझ आ गया कि ये क्या कहना क्या चाह रहा है भाई आपसे। मतलब आपको वो पूरी चीज़ दे देगा और आपको बोलेगा कि भाई थर्ड रो पे जाओ, उसमें इतने कॉलम्स को स्किप करो और उसके बाद इतनी दफ़ा आपने वन वन कर दो। सही है? मुझे रास्ता समझ आ गया। मुझे रास्ता समझ आ गया अभी तक। I hope कि तुम लोगों को भी समझ आ गया होगा। क्या समझ आया कि मुझे सिर्फ़ ये पता है करना क्या है। मुझे ये नहीं पता कैसे करना है। अभी मैंने इसकी बात नहीं की, मैंने इसके बारे में नहीं सोचा है। अगर इतना समझ आ गया ना कि करना क्या है आप मतलब आप लोग एक तरीके से अप्रोच किया, रास्ता क्या आप लोगों का तो बाद में सोचेंगे कि अटेम्प्ट कैसे होगा ये। सही, अभी फ़िलहाल मेन चीज़ फ़र्स्ट स्टेप क्या है कि सोचो इसके बारे में कि भाई मुझे इसमें एक रो दी हुई होगी, उस रो के कुछ एलिमेंट्स को स्किप करना होगा, उसके बाद फॉर एग्जांपल अगर ये एट है, अब मैं देखो क्या कर रहा हूँ, अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसको कैसे करूँगा। फॉर एग्जांपल अगर ये एट है तो ये ये कौन सा एलिमेंट है जहाँ से सेट करना स्टार्ट करना है? नंबर बताओ इसका, कॉलम नंबर बताओ। अगर ये एट स्किप करने, one two three four five six seven eight skip करने, तो उसके जो स्टार्टिंग होगी वो कहाँ से होगी? नाइन से, नाइन से होगी। चलो कुछ थोड़ी बहुत मुझे समझ आई। नाइन के बाद मुझे एट को सेट करना है। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कुछ भी अभी तक मैंने कोड की तरफ नहीं गया हूँ, मैं ब्रेक डाउन कर रहा हूँ, सिर्फ एग्जाम्पल डाटा को देख रहा हूँ। नाइन को करना है, एट को करना है, फॉर एग्जाम्पल नाइन को करना है, एट को करना है, फिर ओह सॉरी नाइन करना है, टेन करना है, टेन के बाद इलेवन करना है, ट्वेल्व करना है, थर्टीन करना है, तो ये मुझे करने हैं। तो ये मैं क्या कोई इंक्रीमेंट का कॉन्सेप्ट दिख रहा है किसी को? नाइन हो रही है वैल्यू, फिर टेन हो रही है, फिर इलेवन हो रही है, फिर ट्वेल्व हो रही है, फिर थर्टीन हो रही है, प्लस वन प्लस वन हो रहा है, सही है। और ये कितनी दफ़ा प्लस वन हो रहा है ये बताओ, आइडेंटिफाई करो कितनी दफ़ा प्लस वन होगा। पाँच दफ़ा होगा। पहुँच गए तुम लोग मेरे साथ, सही है। पाँच दफ़ा plus one plus one plus one plus one हो रहा है। तो क्या कहना क्या चाह रहा हूँ, मैंने क्या किया है, दिमाग में कोड बन गया होगा तुम लोगों के अभी तक। क्यों बन गया? क्योंकि हमने इतना ब्रेक डाउन कर दिया उसको, सवाल को अपने डायग्राम के ऊपर। अभी तक कोडिंग स्टार्ट भी नहीं की है मैंने, मैंने अपने सवाल को इतना ब्रेक डाउन किया कि अब मेरे समझ आने लग गया है कि अगर देखो मैं पांच दफ़ा लूप चलाऊंगा, उसमें इंडेक्स की वैल्यू जो है वो नाइन से स्टार्ट करूंगा, जो भी उसने मुझे दिया हुआ होगा, जो स्किप्ड एलिमेंट्स दिए होंगे प्लस वन करके, मैं नाइन से स्टार्ट करूंगा और उसमें अपने लूप के अंदर प्लस वन प्लस वन करता चले जाऊंगा, पांच दफ़ा चलाना है और हर वैल्यू को आप लोगों ने वन वन करना है। चलो।
बहुत सिंपल अप्रोच स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। Write pseudo code to implement the module set row अब स्टार्ट करेंगे हम कोड लिखना। अब देखो मुझे कोड लिखने में कितना टाइम लगेगा। भाई मैंने देखा प्रोसीजर, पहले हेडिंग डाली, प्रोसीजर सेट रो के नाम से था। पहली चीज़ थी रो, फिर दूसरा एलिमेंट जो आप लोगों ने लेना था which is skipped column, कि कितने कॉलम आप लोगों ने स्किप करने। फिर थर्ड एलिमेंट आप लोगों ने लेना था नंबर ऑफ पिक्सल्स, के कितने पिक्सल्स को असाइन करनी है वैल्यू, और इनकी डेटा टाइप थी इंटीजर। सही है, ये हो गया डिक्लेरेशन ऑफ योर हेडिंग। उसके बाद लीव थ्री लाइंस, तीन लाइनें छोड़ो। अच्छा मुझे बताओ कि यहाँ पे क्या-क्या एलिमेंट्स इस्तेमाल हो सकते हैं। यहाँ पे कोई स्ट्रिंग इस्तेमाल हो सकती है, कोई कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रिंग इस्तेमाल होगा, एनी डेटा टाइप, कोई स्ट्रिंग की डेटा टाइप इस्तेमाल होगी सेट रो के अंदर? सोचो इसके बारे में। नहीं होगी, सिर्फ इंटीजर्स की बात हो रही है। सही है, इंटीजर्स की बात हो रही है। हो सकता है कि शायद ट्रू फॉल्स हो जाए, मुझे नहीं मालूम, लेकिन हो सकता है। लेकिन अभी फिलहाल क्योंकि मुझे फॉर लूप से करना है तो मुझे नहीं लगता ट्रू फॉल्स भी करना होगा मुझे। तो मुझे सिर्फ एक ही लाइन छोड़ दो या तीन लाइन छोड़ दो, डिपेंड्स। सही, ऊपर एरे का नाम है स्क्रीन। चलो अब मुझे देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने इनिशियलाइजेशन की। मैंने किस चीज़ की इनिशियलाइजेशन की, ये स्टार्ट इंडेक्स है मेरा। Start index is equal to, अब यहाँ पे एरो इस्तेमाल होगा, start index is equal to zero. Sir आपने ये पैरामीटर्स खुद बनाए? हाँ बेटा, नाम आपको खुद चूज करना होता है Abdullah. Start index is equal to zero. अब मुझे क्या करना है, फॉर को लूप चलाना है। For index equals to one two, कितनी दफ़ा चलाना है भाई ये बताओ, कितनी दफ़ा चलाना? नहीं फाइव नहीं, फाइव नहीं, फाइव हमने एग्जाम्पल ली थी। यहाँ पे बताओ मुझे वैल्यूज़ को देख के, मेरे पैरामीटर्स को देख के बताओ। फॉर एग्जाम्पल फाइव क्या चीज़ थी, यहाँ पे देखो अपने डाटा पे देखो, नंबर ऑफ पिक्सल्स को रिप्रेजेंट कर रहा था ना। फाइव क्या चीज़ थी, फाइव नंबर ऑफ पिक्सल्स को रिप्रेजेंट कर रहा था। अगर वो बोलता टेन तो ये टेन दफ़ा लूप को चलाना पड़ता मुझे। ठीक है जी। Skip column, start index is equal to zero, for index equals to one two number of pixel, मतलब जितने पिक्सल चाहिए होंगे उतने ही मुझे अपने लूप को चलाना होगा। तो मैंने यहाँ पे एक अपना फॉर लूप सेट कर दिया फॉर नंबर ऑफ पिक्सल्स। चलो बेटा फवाज एक मिनट रुक जाओ। चलो अब मैंने देखा पहले पांच इंडेक्स को सेट करना था तो मैंने पांच दफ़ा लूप चला रहा था। अब मुझे नंबर ऑफ पिक्सल्स मतलब वो यूज़र बताएगा कि अगर दस पिक्सल्स को सेट करना है, वन करना है, तो वो for index equals to one two number of pixel हो जाता। अच्छा अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं अपने स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू को चेंज करूँगा। यहाँ पे start index is equal to क्या होनी चाहिए बताओ सब, स्टार्ट इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट करते हैं? अगर वहाँ पे नाइन था, गलत जवाब अली जैन, अगर वहाँ पे नाइन से स्टार्ट करना था तो मैं इसको इन टर्म्स ऑफ पैरामीटर्स कैसे लिखूंगा, सोचो इसके बारे में। स्किप्ट कॉलम प्लस वन, अगर स्किप्ट कॉलम में वो एट दे रहा था कि आठ पिक्सल्स को आपने लीव करना है, तो मैं कह सकता हूँ स्किप्ट कॉलम प्लस वन।
Skipped column skipped column plus one तो ये हो गया। सही है? चलो चलो चलो, आगे बढ़े। Start index equals to skipped column plus one अब क्या कर सकता हूँ? मेरे पास कॉलम आ चुका है। स्टार्ट इंडेक्स के अंदर कॉलम मौजूद है। अब मुझे बताओ एरे को कैसे करते थे? एरे को एक्सेस कैसे करते थे? टू डायमेंशन के स्क्रीन एरे का नाम। अब इसके अंदर वैल्यू को चेंज करना है। पहले रो आएगी। रो मतलब चेंज सेम ही रहेगी जो यूज़र पास करेगा। यहाँ पे देखो। रो नंबर थ्री था तो यहाँ पे रो आ जाएगी। कॉमा कॉलम कॉलम में क्या आएगा? स्टार्ट इंडेक्स और इसके अंदर क्या वैल्यू स्टोर करनी है? इसकी वैल्यू वन करनी है। बेटा रसुल, यहाँ इनिशियलाइजेशन मैंने इसलिए की है क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यू चेंज होगी वो ऑटोमेटिकली ऊपर जाके स्टोर हो जाएगी। प्लस वन होगा वैल्यू चेंज हो जाएगी। जैसे काउंट इक्वल टू ज़ीरो करते हो ना, कर सकते हो सारा, वो भी कर सकते हो, लेकिन बेहतर अप्रोच है। सही है सारा, वो भी सही है। सही है? स्क्रीन रो स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू को वन कर दिया आपने। वैल्यू को वन करने के बाद एंड फॉर एंड फॉर के बाद एंड प्रोसीजर ये हो गया कोड खत्म आप लोगों का। देखो, अब मैं कोड लिख लिया, अब किसी को समझ नहीं आया। सही है, किसी को आगे समझ, किसी को नहीं आया। अगर नहीं आया तो फिर देखो इसको। मैं दोबारा एक्सप्लेन नहीं कर रहा। देखो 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 देखो। फॉर एग्ज़ाम्पल अब मैं एग्ज़ाम्पल डेटा देखूँगा। दाऊद, बेटा देखो ना यहाँ पे। लेना चाहो, ले सकते हो। Focus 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 यहाँ पे देखो, अभी रुक जाओ रुक जाओ। मुझे पता है किसी को समझ आया, किसी को नहीं आया, मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कोई मसला नहीं। तो नवीद बेटा, इसमें मेरी गलती नहीं है, अगर आप लेट ज्वाइन कर रहे हो। अब यहाँ पे देखो सब फोकस करो। बेटा देखो, मुझे मालूम है इसके और अप्रोचेस भी होते हैं, आप लोग अपनी अप्रोच मुझे मत बताओ कि इसको किस तरीके से कर सकते हैं। आप लोगों के अपना दिमाग है, आप लोग खुद सोच सकते हो। ये मेरी अप्रोच है, अगर आप लोगों ने सोचना है इसके बारे में तो क्लास के बाद अपना खुद अटेम्प्ट करना, फिर ड्राई रन करना उसको। अब यहाँ पे देख लो एक दफ़ा, उस्मान, सब यहाँ पे देखें, सब फोकस करो यहाँ पे। अब मैं इसको ड्राई रन करके देखता हूँ, जो वैल्यूज़ हमें यूज़र ने दी थी उनके मुताबिक देखेंगे कि मेरा सही काम कर रहा है। उसने थ्री दिया था, एट दिया था और फाइव दिया था, ये तीन वैल्यूज़ दी थी उसने। तो स्टार्ट इंडेक्स की अभी वैल्यू ज़ीरो ही है, ठीक है, कोई मसला नहीं। अब मैं ड्राई रन करूँगा। For index equals to one to number of pixels, number of pixels में क्या वैल्यू आ जाएगी? फाइव। मतलब मुझे पाँच दफ़ा वैल्यूज़ को चेंज करना है, वन करना होगा, पाँच दफ़ा करना होगा। क्यों, मुझे कैसे पता चला? मैंने नंबर ऑफ पिक्सल्स को देखा कि अगर नंबर ऑफ पिक्सल्स में वो टेन वैल्यूज डालता, टेन पास करता पैरामीटर, तो मुझे दस वैल्यूज़ को चेंज करना पड़ता, मुझे दस दफ़ा लूप को रन करना पड़ता। सही है। तो मतलब अभी फिलहाल फॉर का लूप चलेगा पाँच दफ़ा। मैंने कहा स्टार्ट इंडेक्स के अंदर स्टोर करो, मतलब यहाँ जीरो पे ये मौजूद है, इनिशियलाइज हुआ है, उसके अंदर वैल्यू जीरो है। Skipped column plus one, skipped column में क्या वैल्यू आएगी? स्किप्ट कॉलम में वैल्यू एट आएगी। मैंने ऊपर जाके हमने आइडेंटिफाई किया था इसको कि अगर स्किप्ट कॉलम की वैल्यू एट है तो मुझे स्टार्ट कहाँ से करना है, मुझे उसकी प्लस वन करके स्टार्ट करना है, which is nine. तो स्किप्ट कॉलम प्लस वन किया तो स्टार्ट इंडेक्स मेरे पास क्या आ चुका है? नाइन अभी फिलहाल।
अब मैं एरे पर आया, मैं एरे स्क्रीन पर आया, रो जो है यूज़र ने दी हुई थी which is three, तो थ्री कॉमा नाइन पे जाएंगे, थ्री कॉमा नाइन पे जाओ मेरे साथ ऊपर चलो, थ्री कॉमा नाइन पे जाओ, मतलब हम यहाँ पहुँच चुके हैं। यहाँ पहुँचने के बाद इसको वन कर दो, ये वन कर दिया मैंने, ठीक है। अब मेरा एक लूप चल चुका है, अब वापस से दूसरा लूप चलाते हैं। स्टार्ट इंडेक्स में क्या वैल्यू आ चुकी है? स्टार्ट इंडेक्स में वैल्यू वाज नाइन। आगे बढ़ो, दूसरी दफ़ा लूप चलाओ। अब दूसरी दफ़ा लूप चल रहा है, ये सेकंड टाइम लूप चल रहा है, इंडेक्स की वैल्यू is now to. अब दूसरी दफ़ा लूप चल रहा है, स्टार्ट, हम नीचे आए, हमने कहा start index is equals to start index, start index is equals to skipped column plus one, plus one करो भाई। स्किप्ट कॉलम की क्या वैल्यू थी ये बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। वाज एट वैल्यू थी। अच्छा, अब यहाँ पे हमें इशू आ जाएगा। इस सिनेरियो में मैं क्या कर रहा हूँ, हमने ड्राई रन किया, मुझे इशू आ गया। क्या इशू आ रहा है सब आइडेंटिफाई करो मेरे साथ, इशू को आइडेंटिफाई करो जल्दी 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 जल्दी। हाँ आइडेंटिफाई करो, सब आइडेंटिफाई करो, क्या इशू आ रहा है, सोचो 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 सोचो, क्या मसला है। मैंने मैंने कहा start index is equals to skip column, यहाँ पे स्किप कॉलम इस्तेमाल किया हमने, तो अब यहाँ पे मसला क्या आएगा कि यहाँ पे स्किप कॉलम की वैल्यू वो सेम एट ही वैल्यू थी, तो यहाँ पे एट आ जाएगी, प्लस वन हो जाएगा। प्लस वन करने के बाद वहीं से वापस वैल्यू नाइन हो गई, यहाँ पे कोई वैल्यू चेंज ही नहीं हुई। अब इसका सोल्यूशन सोचो, अब इसका सोल्यूशन सोचो, क्या सोल्यूशन हो सकता है इसका, दिमाग में लेकर आओ, दिमाग में लेकर आओ, जल्दी जल्दी, दिमाग में जल्दी। इंक्रीमेंटेशन हम स्टार्ट इंडेक्स के अंदर इनसाइड the loop नहीं करवा रहे, ये मसला है। स्टार्ट इंडेक्स की इंक्रीमेंटेशन इनसाइड the loop नहीं हो रही है, नहीं प्लस टू नहीं करेंगे, सोचो उसके बारे में। स्टार्ट इंडेक्स की incrementation should be inside the loop. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे बस इतना सा काम करना है कि मैं इसको बाहर ले जाऊंगा, इस लाइन को, सिर्फ देखो मैं इस लाइन को बाहर ले जाऊंगा, start index is equal to zero ऊपर चला गया, और फिर हम लोगों ने क्या किया, start index is equals to skipped column plus one को एक ही दफ़ा करना होगा, which will be outside the loop. ये बाहर आ गया। और अब इनसाइड the loop हम क्या करेंगे, इनसाइड the loop क्या करेंगे, पहले ऐड करना है, फिर हम लोग इसको प्लस वन करेंगे। तो यहाँ पे अब आपका start index is equals to start index plus one आ जाएगा। Start index is equal to start index plus one, इस तरीके से अप्रोच होगी। क्या मसला आया, क्या चीज़ की हमने, क्या सीखा इससे, सिर्फ इतना से सीखा, ड्राई रन किया, कोड गलत था, कोड को सही कर लिया, अप्रोच देखी कि, कि मसला क्या था, स्टार्ट इंडेक्स में इंक्रीमेंटेशन नहीं हो रहा था, इंक्रीमेंटेशन नहीं हो रहा था तो हम लोगों ने इंक्रीमेंटेशन स्टार्ट कर दिया। अब देखो, अब फिर से इसको ड्राई रन करेंगे, एक दफ़ा अप्रोच हो गई, अब दूसरी दफ़ा फिर से करते हैं। फोकस फोकस यहाँ पे चाहिए।
अब्दुल्ला अलग अलग इसकी वो हो सकती हैं, प्लस इंडेक्स अलग अलग अप्रोचेज आप फॉलो कर सकते हो उसको। हाँ बिल्कुल कर सकते हो, तुम लोग करना चाहो तो प्लस वन करने के बजाय आप इंडेक्स को प्लस कर सकते हो। तो वो हर चीज़ का सिनेरियो डिफरेंट, आप लोगों को सोचने का क्राइटेरिया डिफरेंट, मेरा सोचने का क्राइटेरिया डिफरेंट है, सही है। अगर तुम लोग इसको वो कर देते हैं कि start index is equals to skipped column plus index, तो पहली दफ़ा जब लूप चलता तो प्लस वन होता, फिर दूसरी जब चलता तो फिर प्लस टू होता, फिर तीसरी दफ़ा जब चलता तो प्लस थ्री होता, तो वो भी सही थी अप्रोच। उस तरीके से करना चाह रहे हो वो भी सही है। अभी हमने क्या किया, जो मेरे दिमाग में आया वो मैंने कर दिया कि अब हम लोगों ने स्टार्ट इंडेक्स को सिर्फ एक ही दफ़ा इंक्रीमेंटेशन करवाई है। ड्राई रन फिर से करते हैं, अब फिर से ड्राई रन करो मेरे साथ। थ्री एट फाइव वैल्यूज़ है हमारे पास। उसके बाद हम लोगों ने स्टार्ट इंडेक्स के बाद हम लोगों ने क्या किया, वैल्यू जीरो है, स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू को चेंज करके स्किप्ट कॉलम प्लस वन कर दो। स्किप्ट कॉलम प्लस वन क्या मतलब, eight plus one, eight plus one, अब स्किप्ट स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू नाइन हो चुकी है। सभी बताओ यहाँ तक कोई मसला किसी को, स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू नाइन हो चुकी है? जल्दी जल्दी देखो, चलो आगे बढ़ो। अब पहली दफ़ा फॉर लूप चल रहा है, for index is equals to one to number of pixels. Number of pixels में क्या वैल्यू आएगी, फाइव, मतलब पांच कॉलम्स को चेंज करना था, पांच दफ़ा चेंज करना था। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, for index equals to one to number of pixel मतलब फाइव, तो पांच दफ़ा लूप चलेगा फॉर का, पांच कॉलम की वैल्यू चेंज होंगी मेरी। अब देखो मैंने कहा screen row start index, row मतलब थ्री, स्टार्ट इंडेक्स मतलब नाइन अभी फिलहाल के लिए, is equals to one, तो थ्री कॉमा नाइन पे जाओ और उसकी वैल्यू को वन कर दो, मतलब हम ऊपर चलते हैं, इसको विजुअलाइज करते हैं इमेजिनेशन के अंदर अपनी। यहाँ पे पहुंचा हूँ मैं थ्री कॉमा नाइन पे, यहाँ पे वैल्यू को मैंने वन कर दिया। आगे बढ़े, दूसरी दफ़ा लूप चल रहा है और उसके बाद मैंने कहा start index is equal to start index plus one. अब बताओ स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू क्या हो गई, सब चैट पे जवाब दें। स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू अब क्या हो गई, स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू बेटा शयान गौर से देखो, प्लस वन कर रहा हूँ अब मैं, start index is equal to start index plus one, nine की जगह अब टेन आ जाएगा, सही है। अब वापस से नीचे आएंगे फॉर के लूप में यहाँ पे, सही है। अब्दुल मुजफ्फर एक मिनट दे दो बस मुझे, बिल्कुल अबू बकर सही। अब वापस से फॉर लूप पर आए, मैंने कहा स्क्रीन थ्री स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू वाज अपडेटेड टू टेन, तो थ्री कॉमा टेन पे जाओ और वहाँ पे वन कर दो। तो अब मैं थ्री कॉमा टेन पर आया, यहाँ पे भी मैंने वन कर दिया, सही है। इसके बाद आगे अप्रोच देखते हैं। अब फिर से स्टार्ट इंडेक्स प्लस वन हो गया, मतलब टेन से अब इलेवन हो चुकी है चीज़। अब हम वापस से नीचे आए, थ्री कॉमा इलेवन पे जाओ और वापस से उसको वन कर दो। इस तरीके से ये पांच दफ़ा चलेगा। पांच दफ़ा चलने के बाद इलेवन पे स्टोर होगा, फिर ट्वेल्व पे स्टोर होगा, फिर थर्टीन, ट्वेल्व पे होगा, फिर थर्टीन पे होगा। इस तरीके से पांच वैल्यूज will be updated. तो अब मैंने क्या किया, मैंने ड्राई रन करके देखा कि अब मेरा कोड सही काम कर रहा है, तो that's it, आगे बढ़ जाओ, बात ही खत्म, कोड सही हो गया आपका। तो क्या क्या सीखा इससे भाई?
बेटा nine six one twenty twenty one winter two one. बिल्कुल start index plus start index plus index भी कर सकते थे आप लोग। सही? स्किप कॉलम बिल्कुल पैरामीटर है। तो उसके अंदर हम वैल्यू को अपडेट नहीं कर रहे ना बेटा? क्योंकि वो बैच उसका मैं विजुअलाइज कर सकता हूँ इसलिए। हाँ तो अभी तक जो चीज़ सीखी है वो क्या है? अभी रुक जाओ, अभी सबके मैं जवाब दूँगा तो टाइम हो गया फिर तो अब रुको फोकस करो। बिल्कुल नाइन होगा, फिर नाइन के बाद प्लस वन होगा ना स्टार्ट इंडेक्स प्लस वन बिल्कुल आप लोगों की अप्रोचेस जो है वो सबकी अप्रोच मैं अब थोड़ी देख सकता हूँ, अब आप लोगों की अप्रोच जो है वो सही है। उसको चेक करने के लिए आप लोग क्या करोगे? आप लोग उसका ड्राई रन करके देख लो अपनी अप्रोच हो। क्लास के बाद अभी फिर से अटेम्प्ट कर लेना उसको और अपनी अपनी अप्रोच को ड्राई रन कर लो। सही है? तो उससे आप लोगों की अप्रोच क्लियर हो जाएगी। मैं अभी सबकी अप्रोच नहीं चेक कर सकता। ये मेरा, मेरे दिमाग में जो कोड था वो ये है। इसकी मार्क्सिंग भी आप लोगों को मैं दे देता हूँ। यहाँ पे मार्क्सिंग भी मौजूद है इसकी। तो इसमें भी तीन अलग अलग तरीके से इसने अल्टरनेटिव तरीके बताए हुए कि ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। तो दो तरीके उसने बताए हुए आपको, आप दोनों में से कोई भी अटेम्प्ट कर सकते हो, वो आपकी अपनी मर्ज़ी। ये ये पाँच मार्क का सवाल था। तो कोड आसान है। नहीं पेंसिल से अटेम्प्ट नहीं करना बेटा। स्टार्ट इंडेक्स को लूप से बाहर क्यों किया? इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे देखो स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू वो ज़ीरो और स्किप्ट कॉलम प्लस वन ये अगर मैं इनसाइड द लूप कर रहा था तो वैल्यू सेम ही थी। वैल्यू सेम ही रह रही थी। तो इस वजह से मैं उसको बाहर ले गया क्योंकि एक ही दफ़ा प्लस वन करवाना है। प्लस वन करवाने के बाद मुझे क्या करना पड़ा? जो चीज़ इनसाइड द लूप इंक्रीमेंटेशन थी वो मैंने इनसाइड कर दी। सिर्फ़ सीखा क्या इससे? सीखना कोड नहीं है। कोड को समझना is not important at all अभी फ़िलहाल। सिर्फ़ क्वेश्चन को रीड करना सीखा प्रॉब्लम को सॉल्व किया मैंने। सॉल्व करने के बाद मैंने ये देखा कि भाई मेरी अप्रोच गलत थी। अगर गलत हो तो ड्राई रन करो। एक दफ़ा मैंने टेस्ट करके देख लिया थ्री एट फाइव डालता हूँ अगर मैं तो मेरे पास आंसर अप्रोच सही आ रही है नहीं आ रही? ड्राई रन करके देखा, मुझे फ़ौरन गलती पता चल गई कि भाई मेरी वैल्यू में इंक्रीमेंटेशन ही नहीं हो रहा। जब वैल्यू इंक्रीमेंटेशन ही नहीं हो रहा तो मुझे उसका इंक्रीमेंटेशन कर दिया मैंने इनसाइड द लूप बात ही खत्म। बिल्कुल अयान ज़रूरत थी। चलो, आगे बढ़ते हैं let's move on to one more difficult question plus वाली लाइन कैसे चलेगी? बेटा नहीं चलेगी ना, एक ही दफ़ा चलेगी उस्मान। सिर्फ़ वो एक ही दफ़ा चलेगी। सेम कैसे नहीं? देखो स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू वाज नाइन इस लाइन के बाद। इस नाइन के बाद उसकी value was updated to nine सही है? अब उसके बाद स्टार्ट इंडेक्स की वैल्यू को इनसाइड द लूप हम इंक्रीमेंट करते जा रहे हैं ना नाइन के बाद टेन हो जाएगी, फिर इलेवन हो जाएगी, फिर ट्वेल्व हो जाएगी, फिर थर्टीन हो जाएगी, इस तरीके से काम करेगी। स्किप्ट कॉलम प्लस वन को रिपीट कर दूँ, ये देखो। अब्दुल्ला स्किप्ट कॉलम क्या था? स्किप्ट कॉलम वाज एट अभी फ़िलहाल की एग्जांपल के मुताबिक देखो, आठ कॉलम्स जो थे वो स्किप करने थे तो नाइन से स्टार्ट करना था तो एट प्लस वन मतलब skip column plus one simple approach.
नहीं, पुराने वाले में क्या मसला आ रहा था? हम लोग क्या कर रहे थे? Start index is equals to skipped column plus one inside the loop किया हुआ था। तो स्किप्ट कॉलम की वैल्यू तो चेंज हो ही नहीं रही थी। जब वैल्यू चेंज नहीं हो रही है तो उसमें क्या अप्रोच आप फॉलो करोगे? आउटसाइड द लूप ले जाओगे, एक ही दफ़ा इंक्रीमेंटेशन करवाना है, फिर उसको प्लस वन प्लस वन करते चले जाओ इनसाइड द लूप कर सकते हो बेटा इनिशियलाइज करना ज़रूरी है। अच्छा रीजन देखते हैं इसको। सही है? तो ये अप्रोच आप लोगों ने फॉलो करना ज़रूरी है। Sir why to to start index sir why to start index start index क्यों ज़रूरी है? सानिया, देखो स्टार्ट इंडेक्स इसलिए ज़रूरी था क्योंकि आपने एट से स्टार्ट नहीं करना, आपको उन्होंने एक पर्टिकुलर इंडेक्स पोजीशन से चेंजेस करना स्टार्ट करना है। तो एट जो है वो ये है वैल्यूज़ उसके बाद प्लस वन करके फिर यहाँ से स्टार्ट करना है आपने। इस वजह से मैंने स्टार्ट इंडेक्स इस्तेमाल किया। सही है? तो ये अप्रोच थी। चलो आगे बढ़ते हैं लेट्स मूव ऑन अब जो हम लोगों ने क्वेश्चन करना है वो है सर्च इन रो का कॉन्सेप्ट अच्छा दाऊद बेटा क्या इशू आ रहा है? क्या मसला है? ड्राई रन भी करके देख लिया, क्या इशू है तुम्हें? डिस्कस करो। अटेम्प्ट करना है आप लोगों ने पहले ये कोड ये बताओ। खुद अटेम्प्ट करना है, फिर मैं कराऊँ। डिस्कस करो जल्दी जल्दी। अच्छा अब सुनो अब सुनो। अब जो है मैं आप लोगों को आ, हाँ बस फिर ठीक है। अब मैं जो हूँ बेटा लिया अभी सिर्फ़ इस पर फोकस रखो। बस अब रुको। अब मैं इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए इस कोड को मैं रिपीट कर रहा हूँ जो हम लोगों ने सेट रो का कॉन्सेप्ट देखा है। अभी सिर्फ़ जो चीज़ अभी फ़िलहाल दिमाग में क्या है आप लोगों के? अभी दिमाग में ये होनी चाहिए कि हमने किस क्वेश्चन को रीड कैसे किया समझा कैसे उसकी अप्रोच कैसे बनाने की कोशिश की है। यहाँ तक अपने दिमाग में रखो। I am sending you the notes ये यहाँ तक के जो पीडीएफ है मैं आप लोगों को भेज रहा हूँ। इसके जो बाकी के आएगा दो पार्ट्स और हैं, दो मॉड्यूल्स और बनाने, एक सर्च एंड रो बनाना है और एक आप लोगों ने बनाना है गेट सेंटर कॉलम। तो इसके बारे में सोचो, इसके बारे में सोचो और अप्रोचेस अपनी दिमाग में लेकर आओ कि क्या अप्रोच फॉलो कर सकते हो। अटेम्प्ट करके फिर जो कल की क्लास होगी उसमें हम ये दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे और एक और, बेटा शान खुद पढ़ना ना, खुद पढ़ना क्वेश्चन समझ आएगा तुम्हें फिर। एक और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ये वाले क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे और एक और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। सही है? या तो एक इस फ़ाइल का क्वेश्चन मैं करवा दूँगा या एरे से रिलेटेड क्वेश्चन एक और देखेंगे। ठीक है? तो अभी फ़िलहाल मैं यहीं तक रख रहा हूँ, आप लोगों को जाना है, आप लोग जा सकते हो, टाइम अप हो चुका है हम लोगों का। अब इस अप्रोच को मैं रिपीट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, जिसको समझ नहीं आया वो यहाँ पर रुक सकता है। सही है? तो let me stop the recording I guess that's it for today.